पर दीजिए आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम क्शेशन करें Class 8 exercise number 2.4 question number 4 question है one of the two digits of a two digit number is three times the other digit if you interchange the digits of this two digit number and add the resulting number to the original number you get 88 what is the original number question में कहा है कि एक two digit number में से एक digit दूसरे वाले digit से three times है ठीक है फिर कहा if you interchange the digits of this two digit number and add the resulting number to the original number you get 88 क्या कहते हैं कि कि आप digit को interchange कर देते हैं यानि unit वाले को 10 और 10 digit को unit digit बना देते हैं तो एक नया number मिल जाता है और फिर कहते हैं यह जो resulting number है जो नया आपने digit को interchange करके बनाया है उस number को और original number को जब आप add कर देते हैं तो आपको 88 उसका sum मिलता है ठीक है तो बताइए कि original number क्या है ठीक है तो सबसे पहले तो क्या है टू डिजिट नंबर है तो एक unit और एक 10 डिजिट होगा solution में let unit digit unit digit हमने क्या मान लिया एक्स मान लिया फिर क्या कहा है कि one of the two digit of a two digit number is three times the other तो जो दूसरा है वो इससे three times है यहने अगर unit x है तो टैंस क्या होगा टैंस डिजिट वुड़ भी three x three times of this यहने unit digit तो यह बन गया हमारा दूसरा नंबर ठीक है अब बनाते हम original number अ ओरिजिनल नंबर तो किसी भी टू डिजिट का original नंबर या नंबर बनाने में हमें क्या करना होता है है टैन मल्टिप्लाइट वाइट टैंस डिजिट प्लस वन मल्टिप्लाइट वाइट यूनिट डिजिट यूनिट डिजिट ठीक है तो टैन का मल्टिप्लाइट यूनिट डिजिट होजाता है तो टैन इंस डिजिट 30 एक्स प्लस वन एक्स कि फाइनली आया 30 और वन यहने 31 एक्स तो यह हमारा कि यह बन गया ओरीजनल नंबर लेट यह वास्ट ठीक है आप क्या कहते हैं कि जब इंटर चेंज करते हैं तो एक नया नंबर बनता है तो कि आफ्टर इंटर चेंजिंग इंटर चेंज कैसे करेंगे यह जो टैन है उसे वन को और वन को जो है वो टैन के पास पहुचा देंगे ठीक है तो हमारा न्यू नंबर क्या बनेगा न्यू नंबर जो हो जाएगा वह यहां वन यहने वन इंटू कि ए टैन्स कि डिजिट प्लस और यहां हो गया टैन ठीक है वन की जगे टैन इंटू यूनिट डिजिट तो अब कैसे बना वन इंटू टैन्स डिजिट क्या है हमारे पास टैन्स डिजिट तो है थ्री एकस प्लस टैन इंटू यूनिट डिजिट यूनिट डिजिट है एकस तो यह बन गया वन तो यह हमारा क्या बन गया नया नंबर यह हमारा है ओरीजिनल नंबर फिर क्या कहा कि दोनों को एड करने पर 88 आता है ठीक है अगर हम कोशन को देखें तो यहां क्या क्या है हमारे बास तो जैसे हम एड करते हैं रिजल्टिंग नंबर और ओरीजिनल नंबर को तो हमें 88 मिलता है तो अब हमारे पास according to the question 13x प्लस ओरीजिनल नंबर 31x मिल करके बन जाते हैं 88 अब इसे solve कर दीजिए यह हो गया 44x is equal to 88 इसको नीचे कर दीजिए एक्स इस इक्वल स्टू 88 अपॉन 44 तो यह गठा टू टाइम तो एक्स की जो वैल्यू आई आपके बाद वह आई है तो तो ओरीजिनल नंबर ओरीजिनल नंबर अगर हम देखें तो हमारे पास क्या बना हुआ है यह है ओरीजिनल नंबर क्या बना था 31x तो यह हो गया 31x ठीक है यह हो गया 31 x की वैल्यू जो आई है 2 तो यह आगया 62 तो यह हमारा आंसर है तो देट इस तर रेक्वाइड नंबर जो की इस कोशन में निकालने के लिए कहा गया है हुआ है